नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। हैदराबाद महिला डॉक्टर रेप कांड और मर्डर को लेकर के पूरे देश में बहुत ज़्यादा आक्रोश है। संसद से लेकर के सड़क तक हंगामा मचा हुआ है। सख्त कानून और चौराहे पर फांसी देने की मांग हो रही है। सरकार ने साफ-साफ कह दिया है कि यदि दोनों सदन सहमत हो तो हम और सख्त कानून बनाने को तैयार हैं। लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर आ रही है और बड़ी खबर ये है कि जो हैदराबाद रेप और मर्डर केस के चार आरोपी हैं, चार आरोपी हैं मोहम्मद आरिफ, शिवा, नवीन और किसुल्लू, इनमें से एक ने जेल प्रशासन से एक मांग की है और ये मांग जैसे ही उसने जेल प्रशासन से की, जेल प्रशासन दंग रह गया। क्या उसने मांग की है कि इसमें से फ़िलहाल इनको जिस जेल में रखा गया है वो रखा गया है चे, चेरलापल्ली सेंट्रल जेल में, और जो चिंता कुता chennakeshavulu है वो केसावुल्लू को एक भयंकर बीमारी है कि इसी उम्र में उसकी किडनी काम नहीं करती है। तो जैसे ही वो जेल में पहुंचा उसने कहा कि उसको तो, उसका तो रेगुलर जो है डायलिसिस होता है और यदि वो डायलिसिस नहीं कराया जाएगा तो मर जाएगा वो। तो फिर क्या हुआ कि जेल प्रशासन ने कहा कि हम कैसे तुम्हारी बातों पे विश्वास कर ले कि तुमको इस तरह का दिक्कत है। तो फिर उसने कहा कि हैदराबाद के Nizam institute of medical sciences में नियमित रूप से उसका डायलिसिस चल रहा है, आप चाहें तो उस मेडिकल रिपोर्ट को देख सकते हैं। और उसके बाद वो रहम की भीख मांगने लगा कि प्लीज़ आप मुझे डायलिसिस की इजाज़त दीजिए, अन्यथा मैं मर जाऊंगा। आ, इसका चिंता कुता chennakeshavulu का भी उसमें अहम रोल था। ये चारों के चारों ने उस महिला डॉक्टर के साथ रेप किया था और उसकी हत्या की थी। तो इसके बाद अब जेल प्रशासन में क्या करे, जेल प्रशासन के मैनुअल के हिसाब से यदि कोई जेल पहुंचता है, अंडर ट्रायल है, तो फिर उसको जो भी इस तरह की मेडिकल रिपोर्ट होती है, ये मेडिकल सुविधाएं होती हैं, वो देनी पड़ती है। तो चारों आरोपियों तो उसमें से जेल प्रशासन ने उनकी उसकी रिपोर्ट मंगवाई है, लेकिन उसको दिक्कत ये आ रही है कि चारों आरोपियों में से किसी के घर वाले ने उनको अप्रोच नहीं किया, जेल को अप्रोच नहीं किया, नहीं उनसे कोई मिलने गया है। नियम के मुताबिक यदि कोई मिलने जाता है तो मिलाई होती है। तो अब वो मेडिकल रिपोर्ट मंगाए तो कैसे मंगाए, क्योंकि स्वाभाविक सी बात है कि यदि उसका इलाज चल रहा है, मेडिकल रिपोर्ट होगी तो घर पे ही होगी। तो घर वाले इस बात को लेकर के नाराज़ है कि जो तुमने दुष्कर्म और मर्डर किया है ये तुम भुगतो। और चार में से तीन के पेरेंट्स का बयान आ चुका है कि इनको जिंदा जला दो, चाहे चौराहे पे फांसी दे दो, हमें कोई एतराज़ नहीं है, क्योंकि हमारी भी बेटी है और जिस बेटी के साथ इन्होंने ऐसा सलूक किया है इनके साथ भी वैसा ही सलूक होना चाहिए। तो अब ये सवाल ये है कि chennakeshavulu है जो चिंता कुत्ता, उसका मेडिकल रिपोर्ट आए तो कैसे आए, और जेल प्रशासन बिना उस मेडिकल रिपोर्ट को देखे हुए आ, उसको सुविधा कैसे देगा। और फिर वो कह रहा है कि यदि ऐसा नहीं हुआ तो फिर तो मैं मर जाऊंगा। तो इस तरीके से चार आरोपियों में से एक जो है भयंकर बीमारी के चपेट में है और उसको रेगुलर डायलिसिस चाहिए। तो इन्हें एक तो परिवार की तरफ से मदद नहीं मिल रहा है, दूसरी एक और बात आ रही है, उस रेप और मर्डर के बाद ही वहाँ के वकीलों ने ये फैसला कर लिया था कि हम इनकी कोई कानूनी मदद नहीं करेंगे, इनका केस नहीं लड़ेंगे। अब सवाल उठता है कि इमोशनल होकर के ये बात बोल देना और पूरे देश में आक्रोश है तो स्वाभाविक सी बात है कि उनमें भी आक्रोश है, लेकिन जो अपने यहाँ के जुडिशियल प्रोसेस है उस प्रोसेस में ऐसा नहीं हो सकता कि चाहे कितना हो भयंकर वो इवन आतंकवादी ही क्यों ना हो और अब चाहे बहुत बड़ा अपराधी ही क्यों ना हो, उसको जो है कानूनी मदद मिलनी चाहिए। तो इसके लिए एक पहले से ही व्यवस्था बनी हुई है कि ये, क्या करते हैं कानूनी मदद के लिए डीएलएसए एडवोकेट होता है, एक लीगल सेल बना हुआ है जिसके पास कोई वकील नहीं होता है, कोई बहुत ज़्यादा गरीब होता है या इस तरीके के केसेज आते हैं जिसमें कोई वकील खड़ा नहीं होता है, तो उससे डीएलएसए से जो है संपर्क करता है कोर्ट और उनको कहता है कि जो है इनकी इनकी आप कानूनी मदद कीजिए और कराइए। तो देखते हैं कि अब इस मामले में क्या होता है, कैसे कानूनी मदद इनको मिलती है। तो परिवार की तरफ से फ़िलहाल वो बाइकआउटेड हैं, वकीलों की तरफ से बाइकआउटेड हैं और जेल में जो वो बंद है उस दौरान मेडिकल रिपोर्ट की ज़रूरत है चिंता कुता को, और यदि वो रिपोर्ट नहीं मिलती है तो फिर जेल प्रशासन कैसे मानेगा। तो इस वजह से जेल प्रशासन भी दंग रह गया कि जब तुम इतनी भयंकर बीमारी के चपेट में हो कि यदि डायलिसिस नहीं होती है तो तुम्हारे जान पे बन आती है और फिर भी तुमने ऐसा ऐसा अपराध करने की हिमाकत की, तो ये सुन करके जेल अधिकारी जो है दंग रह गए। जैसे ही इसमें कोई और अपडेट मिलेगा हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।